प्रभास के लिए अनुश्का शेट्टी तोड़ चुकी है अपनी शादिया आपको बतादी कि सूपरस्टर प्रभास ने फिल्म बाहुबली सीरीज से करोडों दर्शकों का दिल जीत लिया है फिल्म में अमरेंद्र बाहुबली के करेदार ने दर्शकों के दिलों पर जो अपनी चाप छोड़ी है साथी फिल्मी परदे पर देव सेना अनुश्का शेट्टी के साथ प्रभास की जोड़ी को भी फैंस ने खूब जादा पसंद किया है इस फिल्म के बाद तो जैसे इस जोड़ी के दिवानों की जो फैन फॉलॉइंग है वो लंबी होती चली गए आपको बता दे कि मनुरंजन जगत में कई बार अनुश्का शेट्टी और प्रभास के अफेर की खबरे भी सामने आ चुके हैं मगर दोनों ही स्टार्स एक दूसरे को अच्छा दोस्त बताते हैं खबर तो यहां तक आ चुके है कि अनुश्का कभी शादी के बंधन में बंधने की तैयारी कर रही थी मगर प्रभास के समझाने पर उन्होंने अपना फैसला ही पलट दिया था जी हां सही सुना आपने खबरों की माने तो अनुश्का शेटी साल 2015 में ही शादी के बंधन में बंधने में बंधने जा रही थी मागर उनके अजीज दोस्त और को स्टार प्रभास ने उन्हें फिल्म बाहुबली सिरीज पर ध्यान देने की सला दी थी फिर क्या था नुश्का ने प्रभास की सला को ले लिया बेहदी गंभीरता से दुल्हन बनने के सपने को साइड रख अनुश्का बाहुबली को सफल फिल्म बनाने के लिए पूरी तरह से जुट गई जिसके चलते अब वो सिंगल का ही टाग लेकर घूम रही है अब ये तो रामी जाने की प्रभास ने फिल्म बाहुबली के लिए अनुश्का शेटी को शादी करने से मना किया था या फिर वो नहीं चाहते थे कि अनुश्का बने किसी और की धुलनिया अब प्रभास के दिल में क्या था ये तो बखुवी वही जानते हैं फिलहाल यह जोड़ी आपको कैसी लगते हैं आपको है बताना प्लीज आप कॉमन सेक्षिन में लिखें Thank you so much, keep watching today's for more news